Hare Krishna. सभी भक्तों का स्वागत करते हैं आज के इस श्रीमद् भागवत सत्र में। हम्म, बहुत आभारी है हम इस्कॉन डिज़ायर ट्री के कि इतने सुंदर अवसर हमें प्रदान किया है श्रीमद् भागवत पर चर्चा करने हेतु। तो आइए शुरू करते हैं। पहले प्रणाम मंत्र प्रभुपाद जी का गुणगान करते हैं, उसके पश्चात कथा को शुरुआत करेंगे। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. इस कथा की शुरुआत एक स्टोरी है छोटी सी, उससे करना चाहूँगा। एक समय एक व्यक्ति था, जीवन में बड़ा निराश हो गया और निराशा के कारण उसे ये नहीं समझ पाया कि मैं जीवन में अब क्या करूं। बहुत मायूस हो गया। जगह जगह कहीं अलग अलग चीज़ें वो ट्राई कर रहा था कि ये करने के पश्चात शायद मेरे जीवन में नया उत्साह आ जाए। हार चुका था अपने आप में। अलग अलग चीज़ें वो प्रयत्न कर रहा था, कहीं यश मिल जाए, कहीं मन लग जाए, लेकिन नहीं हो पाया। तो अंत में फिर उसने सोचा कि अब ये जीवन जी के कोई फ़ायदा नहीं है। तो जब वो निराश हो चुका, कहीं उसे जीवन में प्रेरणा नहीं मिल रही थी, तो उसने सोचा कि अभी जीवन को अंत कर देना चाहिए, ये जीवन में जी के मुझे कोई आनंद नहीं आ रहा। तो एक पहाड़ी पर वो चढ़ गया और पहाड़ी पर चढ़ने के पश्चात उसने देखा कि अभी बस जीवन अंत करना है, तो एक पहाड़ी से वो कूदने के लिए तैयार हो गया। मन बना लिया और उसने छलांग मार दी। छलांग मारने के पश्चात अब उसको ये नहीं पता था कि इस पहाड़ी के नीचे एक बहुत बड़ा बड़ी झील है, एक बड़ा तालाब है। तो जब वो ऊपर से छलांग मार रहा था तो नीचे एक राजकन्या जो है स्नान करने के लिए आई थी उसकी सखियों के साथ। तो सखियाँ किनारे पर खड़ी है और वो जो राजकन्या है वहाँ पर नहा रही है। उस तालाब की एक आ, बात ऐसी थी कि उस तालाब में एक मगरमच्छ भी था। तो अब यहाँ पर जो राजकन्या है वो नहा रही है और नहाते समय हुआ यूँ कि वो मगरमच्छ उसी समय वहाँ पर पहुँच गई और मगरमच्छ ने क्या किया, वो राजकन्या पर वो झपट पड़ी। और इस बीच जब वो राजकन्या खुद को बचाने की कोशिश में लगी थी, अब ये जो व्यक्ति है ऊपर से जिसने छलांग मारी है उसी समय वहाँ पर गिर जाता है।
जब वो गिर जाता है वहाँ पर तो अचानक क्या होता है, जो मगरमच्छ झपट रही थी वो राजकन्या पर, वो बौखला गई और वो ये नहीं समझ पाई कि अचानक क्या हुआ, और डर के मारे वो मगरमच्छ वहाँ से भाग गई। और ये सारी चीज़ें जब उन राजकन्या की सखियाँ देख रही थी तो कुछ सखियाँ मदद के लिए तुरंत राजा के पास गई और जब तक ये सारा हादसा हो गया उतने में राजा के सारे सैनिक राजा वहाँ पर पहुँच गए। और जब राजा पहुँचे तो उन्होंने देखा कि अरे राजकन्या को तो किसी व्यक्ति ने बचाया है, जो भी युवक है दिखने में अच्छा है। तो अभी ये जो युवक जिसके मन में कुछ नहीं था, वो जीवन में निराश हो चुका था, कहीं प्रेरणा उसे नहीं प्राप्त हो रही थी, तो वो राजकुमार को वो राजा साथ में लेकर जाते हैं और उसकी जो पुत्री है राजकन्या, उसका विवाह उस व्यक्ति के साथ कराते हैं क्योंकि उसने उसकी बेटी की जान बचाई थी। तो ये कथा मैं इसके लिए सुना रहा हूँ कि जीवन में निश्चित रूप से प्रेरणा की बड़ी आवश्यकता होती है और प्रेरणा हम जीवन में बहुत प्रचुर मात्रा में एक चीज़ से निश्चित रूप से प्राप्त कर सकते हैं, और वो है कोई प्रेरणा स्थान अगर हमारे जीवन में हो, जिसको हम कहते हैं कि कोई इंस्पिरेशनल या मोटिवेशनल फिगर हमारे जीवन में हो। तो कई आप बाहर जाएंगे तो आपको ट्रेनिंग में यह बताया जाएगा कि आपके जीवन में एक इंस्पिरेशनल फिगर होना चाहिए जो आपको आपके जीवन में प्रेरणा देता रहे, अपने संघर्षों से प्रेरणा देता है। और इन चीज़ों की वाकई में आज बहुत बहुत ज़रूरत है, वरना अगर ज़रूरत नहीं होती तो इतने मोटिवेशनल सेमिनार्स क्यों चलते, लोग लाख लाख रुपया खर्च करके जाते हैं। लेकिन प्रभुपाद जी हमेशा कहते थे कि श्रीमद् भागवत से उत्तम प्रेरणा देने वाला कोई ग्रंथ नहीं है, क्योंकि श्रीमद् भागवत में एक नहीं ऐसे अनेकों अनेक पात्र हैं जिनसे हम निरंतर हमारे दैनंदिन जीवन को और जीवन में उत्साह प्राप्त करने के लिए हम उनसे प्रेरणा ले सकते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं आज भागवत के ऐसे ही एक पात्र से जिन्होंने आज दिन तक बहुत लोगों को प्रेरणा दी है। उन पर कई पिक्चरें भी बनाई गई है, अंग्रेजी में बनाई गई है, कुछ ऑस्कर अवार्ड विनिंग पिक्चरें भी उन पर बनाई गई है। अगर आपने नाम सुना होगा the legend of बैगरवैंड, तो ये व्यक्ति पर ही, इन्हीं दो व्यक्तियों पर ये पूरा पिक्चर बनाया हुआ है। ये कोई और नहीं है, ये भगवान श्री कृष्ण के अपने बहुत प्रिय सखा अर्जुन हैं। अर्जुन के विषय में कहा जाता है कि नवविधा भक्ति के साख्य अंग के ये आचार्य हैं। तो इन अर्जुन के विषय में आइए थोड़ी चर्चा करते हैं और उत्साह प्राप्त करते हैं अपने जीवन को फिर से एक नए जोश के साथ शुरुआत करने में।
तो अर्जुन जो है, ये हम जानते हैं कि भागवत के प्रथम स्कंद में भी इनके विषय में चर्चा की जाती है। प्रथम स्कंद के पंद्रहवें अध्याय में, चौदहवें और पंद्रहवें अध्याय में जब अर्जुन वापस लौटते हैं द्वारिका से हस्तिनापुर, तो एक प्रसंग से वो खुद जाते हैं और वो अपने आप में खुद मायूस है। तो उसी तरह से भक्ति में आने के पश्चात भी देखिए, भगवान के इतने निजी पार्षद होने के पश्चात मायूस हैं। और फिर हम भी कई सारे साधक भक्ति के जीवन में इस कारण जुड़ते, कोई अर्थ है, आर्तो अर्थार्थी जिज्ञासु ज्ञानी, ये चार भक्त जो है भगवान के समीप आने की कोशिश करते हैं। अगर जीवन में संकट है, आर्त अर्थार्थी अगर धनार्जन करने की कोई इच्छा रखता है, जिज्ञासा कोई करता है और ज्ञान की जो अपेक्षा करता है, भगवान से जुड़ते हैं। तो हम भी इसी तरह से कहीं ना कहीं भक्ति से जुड़े हैं। लेकिन जुड़ने के पश्चात ये चीज़ हमको समझनी बहुत ज़रूरी है कि ये कोई गारंटी नहीं है कि भगवान से जुड़ने के पश्चात जीवन में हम कभी मायूस नहीं होंगे, निराश नहीं होंगे, हताश नहीं होंगे। निश्चित रूप से ये चीज़ें बार-बार आती ही रहेगी, क्योंकि ये भौतिक जगत का स्वभाव ही ऐसा है। और भौतिक जगत के स्वभाव में और एक चीज़ उसमें ऐड अगर हो जाए कि ये कलयुग है, तो फिर तो कहना ही क्या है। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर प्रथम स्कंद की टीका में <clears throat> जब व्यास मुनि निराश हो जाते हैं तो उनके गुरुदेव उनको कारण देते हैं कि उन्होंने भगवान की प्रचुर मात्रा में स्तुति नहीं की, एक ऐसा ग्रंथ नहीं लिखा जिसमें सिर्फ और सिर्फ भगवान श्री कृष्ण की स्तुति है, इसके कारण ये मायूसी उनके जीवन में छा गई। लेकिन और एक कारण जब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर देते हैं तो इस युग को देखने का एक बहुत अलग नज़रिया हमारे सामने आ जाता है। तो वो क्या है कि कलयुग का पहला जो कोई शिकार हुआ था तो वो हुए थे हमारे व्यासदेव जी। तो आप पूछेंगे कैसे हुए? तो उनके अंदर जो असंतुष्टि की भावना जाग उठी वो किसी और के कारण नहीं थी, वो निश्चित रूप से विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं कि कलयुग का प्रभाव है। तो अगर व्यासदेव कलयुग में निराश हो सकते हैं, हताश हो सकते हैं, मायूस हो सकते हैं, असंतुष्ट हो सकते हैं, तो निश्चित रूप में ये सारी चीज़ें हम में भी देखने मिल सकती हैं। तो उन्होंने किसका आश्रय लिया? तो उन्होंने आश्रय और कहीं नहीं लिया, उन्होंने आश्रय श्रीमद् भागवत का लिया और श्रीमद् भागवत की रचना उन्होंने जो अपने गुरु से सुनी थी उसी को उन्होंने विस्तार करके अठारह हजार श्लोकों में लिखा। और उसी में ये हम देखते हैं कि अर्जुन भी एक उसमें पात्र है। <clears throat> तो प्रथम स्कंद में प्रेरणा देने वाले बहुत सारे पात्र हैं, जैसे हम देखेंगे कि भीष्मदेव है, कुंती महारानी है, पांडव है, द्रौपदी है, परीक्षित है, शुकदेव गोस्वामी है, व्यासदेव स्वयं है। अनेक अनेक पात्र हमको प्रथम स्कंद में ही मिल जाएंगे।
तो उसी प्रथम स्कंद में ये अर्जुन का भी एक छोटा विषय आता है और भगवान कितना प्रेम करते हैं अर्जुन से, ये हम आने वाली चर्चा में देखेंगे। <clears throat> तो अर्जुन के प्रमुख सोलह नाम हैं। ऐसा कहा जाता है शास्त्रों में कि अगर कोई ये सोलह नामों का पाठ करता है, कोई स्त्री, गर्भवती स्त्री है और जो कुछ ही समय में बच्चे को जन्म देने वाली है, तो ये सोलह नाम अगर कोई पढ़ता है वो स्त्री, तो निश्चित रूप से उसकी संतति बड़ी सुरक्षित तरीके से इस संसार में फिर से आ सकती है सुरक्षित तरीके से। और अर्जुन का अगर नाम कोई जपता भी है, ये सोलह नाम, उसके तो वैसे बहुत सारे नाम हैं, लेकिन <clears throat> शास्त्र में <clears throat> ये प्रमुख सोलह नाम दिए गए। तो कोई ये इनका पाठ भी करता है तो वो भय से उस समय के लिए मुक्त हो सकता है, ऐसा कहा जाता है। तो अर्जुन का प्रथम नाम है अर्जुन। वो कैसे आया इसके विषय में भी मैं बताऊंगा। पहला नाम है उनका अर्जुन, दूसरा नाम है उनका फाल्गुन, तीसरा है जिष्णु, चौथा है किरीटी, <clears throat> श्वेतवहन, बिभत्सु, विजय, पार्थ, सव्यसाची, धनंजय, गुड़ाकेश, कपिध्वज, परंतप, गांडीव धन्वन, गांडीवधारी और मध्य पांडव। ये ऐसे इनके सोलह नाम हैं। तो अर्जुन ये उनका नाम है। तो अर्जुन एक पेड़ है, उस पेड़ का जैसा रंग है, वर्ण है, वैसा ही अर्जुन का रंग होने के वजह से उनके पिता ने उनका नाम रखा था अर्जुन। दूसरा नाम है फाल्गुन। फाल्गुन इसके लिए क्योंकि फाल्गुन उत्तर फाल्गुन नक्षत्र में इनका जन्म हुआ है। जिष्णु मतलब जो हमेशा ही विजयी रहते हैं। किरीटी, किरीटी मतलब उनके पिता इंद्र ने उनको एक किरीट मतलब मुकुट दिया था, जिसके कारण उनका नाम हुआ किरीटी। श्वेतवहन, अग्निदेव ने जो उन्हें बहुत शक्तिशाली रथ और सफ़ेद घोड़े दिए थे, इसके लिए उनका नाम हुआ श्वेतवहन, जो सफ़ेद घोड़ों के रथ के द्वारा जिनका वहन होता है। बिभत्सु, बिभत्सु मतलब युद्ध में हमेशा जो व्यक्ति नीति से युद्ध करता है उसे बिभत्सु कहा जाता है। और एक अर्थ इसका दिया जाता है कि जिनको देख के बिभत्स रस कभी-कभी उत्पन्न हो जाता है, इस तरह से घनघोर युद्ध करते हैं अर्जुन कि सारे लोग कांप उठते हैं, इसलिए एक नाम है बिभत्सु। विजय, जो हमेशा विजयी रहे। पार्थ, माता कुंती के नाम से इनका नाम जुड़ा हुआ है। सव्यसाची, सव्यसाची मतलब दोनों हाथों से वो युद्ध कर सकते थे अपने बाणों के माध्यम से, इसलिए सव्यसाची उनको कहा जाता है। धनंजय, धनंजय मतलब ये जहाँ भी जाए धन इनके पीछे पीछे आता है, ये एक अर्थ होता है। और धनंजय मतलब जिन्होंने बहुत धन का अर्जन किया वो धनंजय। फिर एक नाम इनका है गुड़ाकेश। गुड़ाकेश मतलब जिन्होंने अज्ञान पर विजय प्राप्त कर ली। कपिध्वज मतलब जिनके रथ के झंडे पर कपि माने हनुमान जी बैठे थे। परम तप, परम तप मतलब ये किसी के द्वारा आसानी से परास्त नहीं होते थे। गांडीव धन्वन, ब्रह्मा जी ने जो गांडीव धनुष्य का निर्माण किया था, ये उस, ये जिनके पास था गांडीव, वो गांडीव धन्वन अर्जुन है। गांडीवधारी जो हमेशा गांडीव को अपने हाथों में धारण कर रखते थे। और मध्य पांडव, मध्य पांडव मतलब पांच पांडवों में ये बीच में आते थे, इसके लिए इनका नाम है मध्य पांडव। तो इस चर्चा में हम देखेंगे कि अर्जुन के इन नामों से क्या सीख सकते हैं जीवन में। जीवन के सारे प्रसंग तो हम जानते ही हैं, लेकिन किस तरह से ये नाम से भी इनके सारे प्रसंग जुड़े हुए हैं, इनका स्वभाव कैसे इनके नामों के साथ जुड़ा हुआ है, और इन गुणों के माध्यम से फिर हम देखेंगे कि कैसे भगवान श्री कृष्ण ने इन, इनका, इनको चुना और कितना प्रेम भगवान श्री कृष्ण इनसे करते थे। तो इस पर हम अभी छोटी सी चर्चा यहाँ पर करते हैं। तो अर्जुन का जो पहला नाम है वो है अर्जुन। जैसे हमने सुना कि अर्जुन नाम का एक वृक्ष है और इसकी खाल का जो वर्ण है उसी का वैसा ही रंग अर्जुन के शरीर का, इसका भूरा भूरा रंग होता है अगर आप अर्जुन वृक्ष को देखेंगे तो। और अर्जुन वृक्ष के जो गुण हैं वो प्रचुर मात्रा में आप देखेंगे कि अर्जुन में भी है। जैसे अर्जुन वृक्ष के विषय में ख्याति है कि ये वृक्ष अपनी जड़ों, जड़ जो है जमीन से इतनी गहरी तरह से पकड़ के रखते हैं कि अगर बड़े-बड़े तूफान भी आ जाए तो ये नहीं उखड़ते हैं। जैसे हम देखते हैं कि यमल अर्जुन वृक्ष की कथा आती है दशम स्कंद में, जहाँ पर भगवान ने इन दोनों पेड़ों को गिराया, तो भगवान के आने के पश्चात ये पेड़ गिरे हैं। उसी तरह से साउथ अफ्रीका की ये घटना है एक बार कि बड़ा तूफान साउथ अफ्रीका में आया, पूरा गांव तहस नहस हो गया। डबलिन शहर की ये बात है, पूरा गांव तहस नहस हो गया, लेकिन एक जगह पर उसी शहर की ये घटना है, पूरा शहर तहस नहस होने के पश्चात भी सिर्फ दो ही पेड़ यो के त्यों उस तूफान में खड़े थे और वो और कोई पेड़ नहीं थे, वो अर्जुन वृक्ष के पेड़ थे। ये सच्ची घटना है, कुछ सालों पहले ये बात हुई थी। तो इतनी शक्ति तूफान को झेलने की इन अर्जुन वृक्षों में होती है। उसी तरह से हम देखते हैं कि पांडव, जिसमें अर्जुन भी एक पांडव है, मध्य पांडव जिनको कहा जाता है, इनके जीवन में भी बहुत बहुत संकट आए, लेकिन ये अपनी जगह से कभी नहीं हिले, अपनी कृष्ण भक्ति से ये कभी नहीं हिले। हालांकि उन्होंने भगवान को भी प्रश्न किया कि हमारे जीवन में इतने संकट क्यों आते हैं। प्रश्न करना कोई गलत बात नहीं, यह स्वभाव है, मानवीय गुणधर्म है।
यही क्या माता द्रौपदी भी पूछती है कि मेरे साथ जब ऐसा प्रसंग हो रहा था असत सभा में तब आप कहाँ थे? किसको पूछती है? वो भगवान श्री कृष्ण को स्वयं पूछती। और भगवान श्री कृष्ण तब नाराज नहीं होते कि अरे मैंने तो आपके लिए आज तक इतना किया और आप मुझे ये प्रश्न पूछते। नहीं, भगवान देखिए भगवान कितने संवेदनशील है। जब माता द्रौपदी ये पूछती है कि आपने मेरे साथ ऐसा होने क्यों दिया, मैं तो आपकी सखी हूँ, तो भगवान ये नहीं कहते कि अरे मैं तो था और मैंने तो वस्त्र के रूप में आपकी इतनी मदद की। वो कह भगवान कहते हैं माफ़ कर दीजिए, मुझे आने में देरी हो गई। ये स्वयं भगवान साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण है, अपने भक्त से भी माफ़ी मांगते हैं कि कहीं ना कहीं अगर त्रुटि मुझसे हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा। तो भक्तों के जीवन में संकट आता है तो जब सारे पांडव भीष्मदेव से, प्रथम स्कंद में ये उदाहरण आता है, जब सारे पांडव भीष्मदेव से मिलने जाते हैं अठारह दिन का युद्ध खत्म होने के पश्चात, और जब भीष्मदेव देखते हैं तो बहुत प्रसन्न हो जाते हैं, बड़े आनंदित हो जाते हैं। और फिर पांडवों को कहते हैं कि आप पर ये जो संकट आए वो क्यों आए? अहो कष्टम अहो अन्यायम यूयम वै धर्म नंदन जीवितुम न अर्हत क्लिष्टम धर्म विप्र अच्युताश्रय। पहले स्कंद में ये भीष्मदेव का श्लोक है। तो भीष्मदेव कहते हैं कि अहो कष्टम अहो अन्यायम, ऐसा घनघोर कष्ट और ऐसा घनघोर अन्याय आपके जीवन में हुआ है। यूयम वही धर्मनंदन, और आप कौन है? आप सारे धर्म, खास करके युधिष्ठिर महाराज को कह रहे हैं धर्मनंदन, आप तो धर्म के पालन करता है, पोषण करता है, आप और कोई नहीं, आप यमराज के अवतार है, आप धर्म के नंदन हैं। लेकिन इतना होने के पश्चात ये कह रहे हैं कि इतने कष्ट और इतने संकट आपके जीवन में आए, और वो क्या कहते हैं, जीवितुम न अर्हत क्लिष्टम, इन क्लिष्टों में, इन संकट के समय में न जीवितुम, मैं कहता हूँ, ये भीष्मदेव उनकी वाणी से कह रहे न जीवितुम, निश्चित था कि आप मृत्यु को प्राप्त हो जाते, आप मर जाते। तो कोई अगर ये प्रश्न कह करता है कि नहीं दुर्योधन भी एक अच्छा राजा हो सकता है, तो ये दुर्योधन के सबसे बड़े सर सेनापति है, ये कुरुवंश के सबसे सीनियर व्यक्ति है, वो ये कह रहे हैं कि निश्चित रूप से हे पांडवों आप पर बहुत बड़ा अन्याय हुआ है। और उस समय कौन था राजगद्दी पर? दुर्योधन और उसके पिता थे। तो कोई ये कहे, अगर कहे कि उन्होंने नहीं अच्छे लोग थे, तो यहाँ पर उनके सर सेनापति, सर सेनापति वो व्यक्ति होता है जो राजा की हर चाल को अंदर बाहर जानता है, और ये सर सेनापति भीष्मदेव कह रहे हैं।
तो वो कहते कि आप जीवित नहीं बच पाते, तो फिर कोई प्रश्न कर सकता है कि वो जीवित कैसे बचे? तो वो कहते कि धर्म विप्र अच्युताश्रय। आपके जीवन में ये तीन लोग थे, ब्राह्मण मतलब विप्र, और विप्र वो थे जिनकी सेवा करके आपने क्या किया था, बहुत उनसे आशीर्वाद प्रचुर मात्रा में प्राप्त किया था। धर्म धर्म आपके रक्षण के लिए आया। क्यों आया? क्योंकि आपने धर्म के रक्षण के लिए अपना जीवन लगा दिया था। इसीलिए कहा जाता है धर्म रक्षति इति रक्षितः। उस व्यक्ति का रक्षण निश्चित रूप से होगा। ये प्रश्न तो अ, महाराज गुहा भी भगवान रामचंद्र को पूछते हैं रामायण में कि आप तो इतने धर्म, ये धर्मज्ञ है, धर्म का पालन करने वाले, फिर आपके साथ ऐसा क्यों हुआ? तो धर्म के पालन से ये नहीं कह सकते कि निश-, आ, अभी ही पालन किया और तुरंत उसका फल प्राप्त होगा, नहीं, लेकिन आगे चलकर कहीं ना कहीं इसका फल निश्चित प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है। धर्म हमारा रक्षण शरीर स्तर पर करता ही है और उसके पश्चात अगले जन्म में भी हमारा रक्षण करता है। तो वो यहाँ पर भीष्मदेव कह रहे हैं धर्म विप्र और अच्युत भगवान श्री कृष्ण का आपने पूरी तरह से आश्रय की, ग्रहण किया था। तो ये आश्रय इन पांडवों की सबसे बड़ी ताकत रही। आश्रय के विषय में कहा जाता है जैसे कोई बीज है, बीज को अगर हम जमीन में बो दे तो वो आश्रय तत्व को इतना गहरी तरह से अपना लेता है कि अपने स्वयं के अस्तित्व को खो देता है। जब कोई बीज हम जमीन में लगाते हैं तो वो बीज बीज नहीं रहता है। जब वो जमीन का अगर पूरी तरह से आश्रय ले लेता है, अपनी सारे मत को छोड़ देता है, वो बीज ये नहीं कहता कि अभी मैं बीज ही बन के रहूँगा और बीज बन के आप मुझे बड़ा बनाइए, नहीं, वो बीज स्वयं के अस्तित्व को खो देता है। और जिस तरह से जमीन उसको पोषण दे न दे, कभी देती है कभी नहीं दे पाती है, उस स्थिति में जमीन के साथ जुड़े रहने से वो पेड़ धीरे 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 करते एक इतना विशाल अर्जुन का वृक्ष बन जाता है कि देखते ही देखते बड़े बड़े तूफान भी उसका कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि जमीन का उसने आश्रय ले रखा है। उसी तरह से जब हम भगवान और भगवान के धर्म का और भगवान के भक्तों का आश्रय लेते हैं, फिर जीवन के कोई बड़े संकट हमारा कुछ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर अर्जुन वृक्ष के माध्यम से अर्जुन अपने जीवन से ये सिखाना चाहते हैं। प्रभुपाद जी के जीवन की एक घटना है। अ, रात बारह एक बज गए थे और हम जानते हैं कि प्रभुपाद जी रोज़ बारह एक बजे जाग जाते थे क्योंकि उनको राइटिंग भागवत का ट्रांसलेशन करना होता था। तो प्रभुपाद जी एक बार एक बजे जाग गए और उन्होंने उनके जो सेक्रेटरी थे, उम, उनके जो निजी सेवक थे श्रुति, श्रुत कीर्ति प्रभु, उनको उठाया। अब वो तो गहरी नींद में थे, तो उनको उठाया और फिर उन्होंने कहा कि ये देखो ये क्या है।
और अभी इतनी गहरी नींद से उठे श्रुतकीर्ति प्रभु, आंखें मल रहे और प्रभुपाद जी उन्हें क्या दिखा रहे थे, महाभारत के युद्ध का एक पिक्चर उनके पास था, एक फोटो उनके पास था गीता के एक फ्रंट पेज पर जो हम देखते हैं। वो कहती है कि देखिए ये है शरणागति। तो वो समझ ही नहीं पाए, रात में एक बजे मेरे गुरु महाराज मुझे उठाते और शरणागति दिखाते। तो कहते हैं कि भगवान की शरण लेना मतलब क्या, कि भगवान जैसे कहे वैसे करना। अगर भगवान कहे कि आपके रिश्तेदारों को मार दो तो वो हमारे लिए धर्म है। <laughs> ये रात में एक बजे प्रभुपाद जी उठकर श्रुतकीर्ति प्रभु को बता रहे थे कि ये होता है आश्रय भगवान का लेना। तो ये हम देखते हैं अर्जुन वृक्ष की एक ख्याति, खासियत अर्जुन में भी हमें देखने मिलती है। यही कारण था कि भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को चुना। ये नहीं था कि वो उनके सखा थे इसके लिए चुना, ये शरणागति का जो भाव था इतनी प्रचुर मात्रा में उनमें था कि भगवान को लगा कि यही व्यक्ति है जो निस्वार्थ होके अपना कोई हेतु न रखते हुए मेरे धर्म की स्थापना में मेरी मदद कर सकता है। इसलिए पांच पांडवों से उन्होंने किसको चुना? उन्होंने निश्चित रूप से अर्जुन को ही चुना, क्योंकि अर्जुन भगवान के लिए पूरी तरह शरणागत थे। तो आप कहेंगे बाकी लोग नहीं थे, निश्चित रूप से थे, लेकिन हम भीष्म, युधिष्ठिर महाराज के जीवन में देखें तो जब भगवान ने कहा कि झूठ कहो अश्वत्थामा मर गया, तो हिचकिचा गए। भीम के विषय में कहा जाए तो भीम कभी-कभी इतने हावी हो जाते थे कि उनको संभालना मुश्किल हो जाता था। जैसे प्रथम स्कंद में ही आता है, जब भीम कह रहे थे कि अश्वत्थामा को मार दो और युधिष्ठिर महाराज कह रहे थे अश्वत्थामा को मत मारो, तो इतना मतभेद छिड़ गया कि भगवान व्यासदेव जी कहते हैं कि भगवान को चतुर्भुज रूप धारण करके वहां पर खड़ा होना पड़ा और दो हाथों से वो भीम को पकड़े हुए थे और दो हाथों से बाकी सारे पांडवों को रोक रहे थे। तो एक ऐसा व्यक्ति भगवान को चाहिए था जो भगवान के मतानुसार चले, भगवान के स्वभाव को जानकर चले, और वो और कोई नहीं थे, वो थे अर्जुन। इसके लिए भगवान ने अर्जुन को चुना। अर्जुन वृक्ष की दूसरी एक खासियत है कि अर्जुन वृक्ष कठिन प्रसंगों में बहुत अच्छी तरह से बढ़ता है। उसी तरह से हम देखते हैं कि अर्जुन पर जब जब संकट आए, अर्जुन उसको मात करके और तेजस्वी बने हैं। जैसे अर्जुन के, पांडवों के अगर जन्म के विषय में हम सुने तो उनका जन्म हिमालयों में हुआ था, जंगलों में हुआ था, क्योंकि उनके पिता ने उस समय वानप्रस्थी जीवन को स्वीकार कर लिया था, वन में रहते थे। और जब उनका जन्म हुआ और पांडु महाराज चल बसे, तो अभी देखिए चौदह साल वो वन में रहे हैं। चौदह साल के पश्चात, उनके जन्म के चौदह साल के पश्चात पांडु महाराज का देहांत होता है। तो चौदह साल तक कुरु वंश का कोई भी व्यक्ति उनका जात कर्म करने के लिए नहीं आया है।
उनके माता कुंती के पिता की तरफ से पुरोहित भेजे गए थे उनके जात कर्म करने के लिए। जंगलों में रह रहे थे, कम से कम सुविधाओं में वो रह रहे थे, लेकिन कभी कंप्लेंट नहीं करते कि अरे हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ। जब वापस आ जाते, वापस आने के पश्चात उनको राज्य में स्वीकृति प्राप्त करना बहुत आसान नहीं था पांडवों को। पांडव के विषय में देखिए, व्हाट्सएप की वजह से आज क्या होता है, फटाफट कोई भी न्यूज़ फैल जाती है। व्हाट्सएप आज का कॉन्सेप्ट नहीं, बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है। जब पांडव वहाँ पर पहुँचते हैं तो पहले ही जो राजा थे धृतराष्ट्र और उनके बड़े प्रिय पुत्र, इन्होंने क्या किया था, पूरे हस्तिनापुर में ये खबर फैला दी थी कि ये हमारे वंश के नहीं है, इनका जन्म पांडु महाराज से नहीं और किसी से हुआ है। तो वो कहना चाहते थे कि ये लीगल पुत्र नहीं है, इलीगल है। तो वहां पर इत, और देखिए भीष्मदेव उस समय कुछ नहीं बोल रहे थे, क्योंकि भीष्मदेव की प्रतिज्ञा थी कि मैं कुरु वंश के राजा के प्रति लॉयल रहूंगा, उसके खिलाफ कुछ नहीं कहूंगा। तो व्रत ऐसा लिया कि खुद जिनसे इतना प्रेम करते थे उनकी मदद भी नहीं कर पाए, उनके लिए लड़ नहीं पाए, अधर्म का साथ देना पड़ा। क्यों? क्योंकि वो उन, उनका स्वभाव क्या था कि मैं मेरी प्रतिज्ञा से नहीं हटूंगा। भीष्म भीषण व्रत उन्होंने लिया था, देवव्रत जिनको कहा जाता था। तो फिर आकाशवाणी की देवताओं ने कि नहीं, ये निश्चित रूप से पांडु महाराज के ही पुत्र है, निश्चित रूप से, और ये कुरुवंश के अधिकारी है। तो इसके वजह से फिर क्या होता है कि ये बात तय हो जाती है कि अभी कुरुवंश हस्तिनापुर की राजगद्दी किसको देनी पड़ेगी, निश्चित रूप से युधिष्ठिर महाराज पांडवों को ही देनी पड़ेगी। और तब वहां से दोनों कौरव और पांडवों में मतभेद छिड़ जाते हैं। तो हम देखते हैं कि पांडव जब जीवन में संकट आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा और तेजस्वी हुए। जब अर्जुन देखते हैं कि उनके गुरु द्रोणाचार्य, उनके गुरु को, उनके गुरु द्रोणाचार्य जब उनके पुत्र अश्वत्थामा को स्पेशल ट्रेनिंग देते, तो उन्होंने ये नहीं कहा कि आप तो आपके बेटे के साथ पार्शियलिटी, हम सब के साथ पार्शियलिटी करते, नहीं। अर्जुन बड़े चतुर थे। उस स्थिति में भी अर्जुन ने क्या किया, वो अपने बाणों से पानी को भरते थे और अश्वत्थामा से पहले पहुंच जाते थे या बराबरी से पहुंच जाते थे। तो उनके गुरु इतने प्रसन्न हो गए कि इस व्यक्ति ने क्या किया, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल किया, लड़ाई झगड़ा नहीं किया। यही गुण है जो भगवान को आकर्षित करते थे अर्जुन की तरह। और फिर इतना ही नहीं, हार्डवर्क क्या था अर्जुन का, रात रात प्रैक्टिस करते थे अर्जुन।
और जब अर्जुन द्रौपदी स्वयंवर में पहुँचे तो कहा जाता है कि इतनी कुशलता से वो ल-, उस चीज को हैंडल कर रहे थे और भगवान कृष्ण वहाँ पर थे। वो पहली बार अर्जुन का आमना सामना होता है, वो समझ जाते कि ये अर्जुन है। और जब अर्जुन उस स्थिति में बैठा हुआ है तो महाभारत ये कहता है कि भगवान कृष्ण अपने सीट के आगे तक आ गए थे, इतने उत्सुक थे कि अर्जुन क्या करेगा। आप मान लो कि अर्जुन के माध्यम से वही बाण चलाने वाले हैं। तो इतने गुण थे अर्जुन में जो भगवान को भी आकर्षित करते थे। तो ये अर्जुन वृक्ष का जो दूसरा गुण है कि कठिन स्थिति में भी वो बने रहता है, डटे रहता है। ये भक्त का स्वभाव है, क्योंकि जड़ से वो पूरी तरह से बंधा हुआ है। और हमारे लिए जड़ क्या है? अ, द्विज, अ, ब्राह्मण, अच्युत और विप्र आश्रय। धर्म, विप्र और अच्युत आश्रय, इन तीनों का अगर हम आश्रय लें तो बड़े-बड़े संकटों से भी हम बहुत आसानी से आगे बढ़ सकते हैं। तो ये हम अर्जुन के अर्जुन इस नाम से सीखते हैं। आगे उनका और एक नाम है फाल्गुन। फाल्गुन मतलब वो व्यक्ति जो फ-, उत्तर फाल्गुन नक्षत्र में जिनका जन्म हुआ है। तो इस व्यक्ति के विषय में कहा जाता है कि इसमें, अ, डेवलपमेंट और डिस्ट्रक्शन ये दोनों गुण दिखाई पड़ते हैं एक साथ। इसमें क्रिएशन और क्लोजर ये गुण एक साथ दिखाई पड़ते हैं। मतलब ये व्यक्ति निर्मिति भी कर सकता है और ये व्यक्ति विध्वंस भी कर सकता है। ये व्यक्ति क्रि-, निर्मिति भी कर सकता है और उसको बंद भी कर सकता है। तो ये गुण अर्जुन में, जैसे पानी है, अगर आप कोई मूंग के दाने लीजिए और उसको पानी में भिगोए रखिए तो पानी में ये ताकत है कि नया जीवन उस दानों में से उत्पन्न कर सकता है। लेकिन वही पानी जब हम पीते हैं और वही पानी जब लाल के रूप में म, परिवर्तित हो जाता है, तो जब वही मूंग हम खाएँगे तो वही लाल जब उससे मिलती है तो वो लाल क्या करती है, उस पूरे मूंग के टुकड़े टुकड़े करके उसमें से पोषण भी खींच सकती है, नष्ट कर सकती है। पानी वही है, लेकिन अगर रूप परिवर्तित हो जाए तो वही विनाश का कारण बन सकता है। अग्नि, खाना पकाने के लिए भी अग्नि की ही ज़रूरत होती है और खाने को पेट में उसको पूरी तरह से विध्वंस करके उसमें से, अ, पोषण को निकालने के लिए भी अग्नि ही का कारणी, कारण बनती है। तो उसी तरह से अर्जुन में ये दोनों गुण हमें दिखाई पड़ते हैं। वही अर्जुन है जो उत्तरा, अ, उत्तर कुमार के साथ या उत्तरा को जो डांस सिखाते थे बृहन्नला के रूप में, वही अर्जुन थे। और जब वनवास खत्म हो गया तो उत्तर कुमार के साथ वही बाहर आते हैं, वही अर्जुन अपने गुरु को इतना हर्ष देते। जब सारे कौरव सेना देखते कि ये कौन व्यक्ति स्त्री के रूप में आया है, रथ चला रहा है, तो और कोई नहीं समझता है, उनके गुरु ही थे द्रोणाचार्य जो समझ पाए कि ये और कोई नहीं, ये अर्जुन। इतना आनंद हुआ, इतना आनंद हुआ, लेकिन मन में डर क्या कि शायद अगर वनवास का समय बाकी है तो सारे लोग समझ जाएंगे कि अर्जुन है। लेकिन अर्जुन का कैलकुलेशन इतना जबरदस्त था कि वो समझ गया था कि वनवास का समय खत्म हो चुका है। तो कंफर्म भीष्मदेव करते हैं, जब सारे समझ जाते हैं कि ये अर्जुन है तो भीष्मदेव कंफर्म करते हैं कि ये वनवास का समय कभी भी कब का खत्म हो चुका है। तो हर्ष इतना होता है अपने गुरु को देखकर कि ये और कोई नहीं है, ये अर्जुन ही है। अपने गुरु को इतना हर्ष प्रदान करते थे। और देखते ही देखते विराट नगरी की जो गायों का धन था, उस धन को अर्जुन ने बचा लिया। ये वही बड़े-बड़े तिमिंगल भीष्म थे जिनको परास्त किया माया अस्त्र से अर्जुन ने। लेकिन वही अर्जुन जो इतना शक्तिशाली था, कुछ ही समय पहले जिसने विराट नगरी में इन सारे कौरव सेना को परास्त किया दिया, कर दिया था, वही अर्जुन देखिए जब मायूस हो गया तो पूरी तरह से हतबल हो गया, नष्ट होने की कगार पर था। उस समय भगवान श्री कृष्ण उसको प्रोत्साहन देते कि आप चिंता मत कीजिए, धर्म की व्याख्या वहां पर भगवान करते हैं और फिर नया जोश अर्जुन को प्राप्त होता है। तो ये दोनों गुण भी हम अर्जुन में देख पाते हैं। अर्जुन का तीसरा एक नाम है मध्य पांडव। मध्य पांडव का मतलब क्या है? मध्य पांडव का मतलब है जिसमें समन्वय करने की शक्ति प्रचुर मात्रा में है। तो मध्य पांडव उनको इसके लिए कहा जाता था कि उनके सबसे बड़े भाई थे युधिष्ठिर महाराज, जो एक बड़े विचारवंत थे अपने आप में, हर चीज बड़ी शांति से करते थे, सोच समझ कर करते थे। और उनके दूसरे जो भाई थे वो थे भीम, जो कि हर चीज ऐसे डिसाइड करते थे। तो इन दोनों भाइयों के स्वभाव बिल्कुल विपरीत थे और इन दोनों का समन्वय करने के लिए अर्जुन का जन्म हुआ था। युधिष्ठिर महाराज धर्म के कठोर पालन करता थे और भीम में बहुत प्रचुर मात्रा में शक्ति थी। भीम कहते थे ये कुछ नहीं, सीधा लड़ लो, ताकत के बल पर सब कर लेंगे। युधिष्ठिर महाराज कहते हैं नहीं, धर्म का पालन महत्वपूर्ण है। तो धर्म अपने आप में देखा जाए तो बड़ा वीक है, तो धर्म का रक्षण करने के लिए ही भीम का जन्म हुआ था। लेकिन भीम और युधिष्ठिर धर्मराज, ये दोनों का समन्वय, धर्म का रक्षण करना है लेकिन धर्म का पालन भी जरूरी है। तो इन दोनों में समन्वय करने की शक्ति अर्जुन में थी, इसके लिए उनका एक नाम था मध्य पांडव। और हम कई प्रसंगों से देखते हैं, जैसे अभी मैंने कहा कि पहले स्कंद में यह वर्णन आता है अश्वत्थामा के साथ क्या किया जाए। तो सारी कुरुवंश की स्त्रियां माता कुंती के साथ, माता द्रौपदी, युधिष्ठिर महाराज, नकुल और सहदेव एक बाजू में थे और भगवान कृष्ण और भीम एक जगह थे। भीम और भगवान कृष्ण का कहना था मार दो, बिल्कुल मार देना चाहिए। भगवान कृष्ण तो छह कारण देते हैं क्यों मारना चाहिए, पांच कारण देते क्यों मारना चाहिए। द्रौपदी छह कारण देती है नहीं मारना चाहिए। और पकड़ कर कौन लाया था अश्वत्थामा को? वो लाए थे अर्जुन। और सब लोग कह रहे अर्जुन को मत मारो, ये पार्टी कह रहे अर्जुन को मार दो। अब अर्जुन इतने कंफ्यूज, क्या करना चाहिए? तो उस समय अर्जुन भगवान श्री कृष्ण का शरण लेते हैं और प्रार्थना करते हैं कि आप बताइए कि मैं क्या करूं। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मैंने जो पांच कारण दिए उसका आंतरिक मतलब क्या है वो उसको समझाते हैं। और जब इतनी क्लैरिटी आ जाती है अर्जुन को कि भगवान कह रहे हैं कि मत मारो, लेकिन मारो भी, मारो और मत मारो एक साथ ही ऑर्डर भगवान देते हैं, तब उस चीज का समन्वय करने की शक्ति अर्जुन में है। तो अर्जुन इतनी बुद्धिमत्ता से क्या करते हैं, अश्वत्थामा के सर का मणि काट देते हैं। उसी समय वो निस्तेज हो जाता है। पहले पाप कर्म की वजह से उसकी शक्ति क्षीण हो चुकी थी। जब मणि निकाल देते तो पूरी तरह से निस्तेज हो जाते हैं और उनके बाल काट दिए जाते हैं, जो क्षत्रिय के लिए मृत्यु से भी बदतर है। तो देखिए क्या सुंदर समन्वय करते हैं अर्जुन। ये अर्जुन की कुशलता है, क्यों भगवान की शरण उन्होंने इतनी सुंदरता से ली है कि भगवान अंदर से उनको कह रहे कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो ये जो समन्वय करने की शक्ति है, इसीलिए उनका एक नाम है मध्य पांडव। तो ये हम यहाँ पर देखते हैं। खांडवप्रस्थ में भी हम देखते हैं कि जब अर्जुन की मैत्री का समन्वय देखिए, अभी खांडवप्रस्थ जलने के पश्चात अग्निदेव प्रसन्न हो जाते हैं और अग्निदेव भगवान कृष्ण और अर्जुन को कहते हैं कुछ वर मांगिए। तो भगवान कृष्ण मांगते हैं कि मुझे अर्जुन के साथ मेरी जो मैत्री है वो मेरी प्रगाढ़ बनी रहे और और बढ़ती रहे। कितना प्रेम भगवान अर्जुन से करते थे, क्यों मैत्री पे कुछ आँच नहीं आनी चाहिए, इसके लिए मैं कुछ भी करने के लिए तैयार। लेकिन अर्जुन क्या कहते हैं कि नहीं, मुझे मैत्री से ठीक है, मेरी मैत्री है भगवान कृष्ण के साथ, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप मुझे दिव्य अस्त्र दीजिए।
तो कोई कह सकता है कि अरे ऐसा कैसे कहते हैं अर्जुन? अर्जुन के मन में एक ही बात थी, भगवान की सेवा, भगवान की निस्वार्थ सेवा। वो चाहते थे कि हर हालत में भगवान की जो इच्छा है धर्म की स्थापना करना, उसके लिए मुझे जो जो चीज़ करनी पड़े, फिर मुझे स्वर्ग ही क्यों न जाना पड़े, फिर मुझे वो अप्सरा का जो प्रलोभन है उसे भी क्यों न छोड़ना पड़े, लेकिन भगवान के धर्म की स्थापना के लिए मुझे जो जो करना पड़े, जो जो चीज़ सहायक है वो मैं करने के लिए तैयार हूँ। और उसमें सहायक करने के लिए उनको क्या चाहिए था? दिव्य अस्त्र चाहिए थे। तो भगवान इतने प्रसन्न हो जाते हैं अर्जुन से कि इसने क्या किया है, खुद को मेरे साथ एक रूप कर लिया। एक रूप होना मतलब क्या? भगवान की इच्छा के साथ एक रूप होना। अर्जुन बखूबी जानते थे भगवान श्री कृष्ण की इच्छाओं को, एक रूप हो चुके थे, इसलिए भगवान को इतने प्रिय थे, यूँ ही नहीं प्रिय थे। जो व्यक्ति अपने आप को भगवान के लिए समर्पित कर देता है, अर्जुन क्या कहते थे? नाचाओ नाचाओ से मते, सॉरी श्रील प्रभुपाद जी क्या कहते थे? नाचाओ नाचाओ। यही वृत्ति अर्जुन में थी। देखिए अर्जुन का और एक सुंदर गुण है ये जो हमको भगवत गीता के पहले अध्याय में दिखाई पड़ेगा। अर्जुन में पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, इन तीनों को समन्वय करने की शक्ति थी। जैसे अर्जुन ये कहते हैं कि पास्ट से, पूर्व से जो हमारी परंपराएँ चली आ रही है वो हमें जारी रखनी होगी, और उसको जारी रखने के लिए क्या करना होगा, ये जो कुल की स्त्रियाँ हैं इनका संरक्षण बहुत जरूरी है। तो वो कहते हैं कि ये पुरुष मारे जाएँगे तो स्त्रियों पर आफत आ जाएगी। तो वो क्या कहते हैं, प्रेजेंट खराब हो जाएगा, क्योंकि सारी स्त्रियाँ विधवा हो जाएगी। विधवा अगर हो जाएगी तो उनको संरक्षण नहीं मिलेगा, संरक्षण नहीं मिलेगा तो क्या होगा, आगे की आने वाली ही परंपरा नष्ट हो जाएगी, सारे जो कुल के धर्म है वो नष्ट हो जाएँगे। और फ्यूचर भी देखते हैं, कुल का धर्म अब भी नष्ट हो जाएगा, तो पिंड देने की जो क्रिया है, मतलब जो हमारे, हमारे हमसे जो विदा हो चुके हैं, जो आगे उनकी गति चली गई है, उनकी अच्छी गति नहीं होगी। लुप्त पिंडो दक क्रिया, तो कहते हैं कि वो जो पितर है नरक में चले जाएँगे और अपनी गति से नीचे गिर जाएँगे। तो ये सुंदर समन्वय करने की जो शक्ति है अर्जुन में, ये हमें जाननी है। इसी के कारण अर्जुन भगवान को इतने प्रिय थे। मध्य पांडव उनका एक नाम था। और यही नहीं, अर्जुन इतने शरणागत थे भगवान कृष्ण को कि भगवान के प्लान के अनुसार अर्जुन मोहित भी हो जाते हैं। सारी दुनिया के लोग अर्जुन की तरफ देख रहे हैं कि ये एक समय का जो इतना बड़ा शूरवीर है, आज डर रहा है, रो रहा है, गांडीव हाथ से छूट रहा है। तो उन्होंने क्या किया कि भगवान आपको मेरे साथ जो करना है आप मेरे साथ कर सकते हैं, निश्चित रूप से कर सकते हैं। भगवान के हाथ की कठपुतली बन गए। ये शरणागति का भाव है जो अर्जुन से हम सीखते हैं। और जब अर्जुन ने अपने मत को छोड़ दिया, अर्जुन नहीं युद्ध करना चाहते थे, लेकिन जब उन्होंने भगवान की दृष्टि से दुनिया को देखना शुरुआत किया तो उन्होंने ये जाना कि ये युद्ध वाकई में बहुत ज़रूरी है। इसलिए जो लोग कहते हैं ना कि अर्जुन की इच्छा न होते हुए भी भगवान ने अर्जुन से युद्ध कराया, ये गलत है, क्योंकि भगवान की दृष्टि से देखना अर्जुन सीख गए थे। जैसे कोई व्यक्ति कोई मशीन डिज़ाइन करता है तो डिज़ाइन करने के पश्चात उसका मैनुअल देता है ना। अगर मैनुअल की तरह हम मशीन को इस्तेमाल करेंगे तो सुरक्षित रहेंगे, अपनी तरीके से मशीन इस्तेमाल करने जाएंगे तो हाथ कटवा लेंगे। उसी तरह से इस दुनिया, भगवद गीता क्यों दी गई है कि हम कृष्ण की दृष्टि से इस दुनिया को देखना सीखेंगे तो निश्चित रूप से वाकई में बहुत आनंदित हो जाएंगे। इसीलिए तो गीता का अंत कैसे होता है, संजय क्या कहते हैं, अरे इतना आनंद हो रहा है, इतना आनंद हो रहा है। क्यों आनंद हो रहा है? क्योंकि ऐसा ज्ञान, ऐसा दिव्य चक्षु मुझे प्राप्त हो गया है इस दुनिया को देखने का, ऐसा ज्ञान चक्षु मुझे भगवान ने दिया है कि मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं। वरना संजय ऐसा क्यों कहते? अगर संजय कहते कि अरे नहीं जबरदस्ती कर दिया, तो उनके रोंगटे नहीं खड़े हो जाते, उल्टे मायूस हो जाते संजय। तो निश्चित रूप से अर्जुन ऐसे समर्पित हुए कि उन्होंने भगवान की दृष्टि से आ, इस दुनिया को देखना सीखा। तो ये जो शरणागति का भाव है ये हम अर्जुन में देखते हैं। और अंत में एक छोटा सा गुण बताकर हम समाप्त करेंगे। अर्जुन का और एक नाम है कपिध्वज। कपिध्वज मतलब जिनके आ, ध्वज पर हनुमान जी का चिन्ह है और हनुमान जी स्वयं वहाँ पर है। तो ये तो हनुमान जी के दो प्रमुख गुण हम देख जानते हैं, एक तो उनका फोकस और दूसरा है उनका डिस्ट्रैक्शन अवॉइड करने की शक्ति उन्होंने बहुत प्रचंड मात्रा में थी। जैसे हम देखते हैं कि अर्जुन, बचपन की ये जो कथा है जो हम पहले भी बहुत सुन चुके हैं, अर्जुन फोकस्ड इतना थे कि बाकी की चीज़ पेड़ पर नहीं दिखी। जब गुरु ने पूछा क्या दिख रहा है, तो गुरु उस समय क्या चेक करना चाहते, कितना डिस्ट्रैक्टेड है, इसका विजन कितना फैला हुआ है। जब टारगेट अचीव करना है तो विजन को फैलाने की जरूरत नहीं होती, उसको कंसाइज करने की जरूरत होती है।
लेकिन जब आगे की सोच करनी होती है तब विजन को ब्रॉड करना होता है कि क्या-क्या आगे हो सकता है। ये दोनों चीज़ें अर्जुन में समन्वित थी। वैसे ही अर्जुन का एक गुण था फोकस। जब उर्वशी उनके साथ उनको, अ, से आमना सामना जब उनका होता है, बिल्कुल विचलित नहीं हुए, लेकिन उनकी बुद्धि देखिए, जैसे हनुमान जी ने सुरसा के साथ किया, मुंह में जाकर वापस आ गए और कहा कि ठीक है अभी तो आपकी जो कंडीशन थी वो मैंने पूरी कर दी, वैसे ही मैच्योरिटी अर्जुन में है। वो जब उर्वशी के साथ डील करते हैं तो दो सुंदर गुण उनमें दिखाई देते हैं। पहला है अप्रिसिएशन विदाउट अटैचमेंट। उन्होंने उनको अप्रिशिएट किया कि हाँ आप कौन हैं, आप वो हैं जिन्होंने हमारे कुल में जो हमारे पूर्वज हुए पुरुरवा महाराज, आप उनकी पत्नी रह चुकी है, उनका गुणगान किया, लेकिन आसक्त नहीं हुए, अप्रिशिएट किया उन्होंने। और अप्रिशिएट करने के पश्चात वो उसको रिजेक्ट करते हैं, लेकिन रिजेक्ट कैसे किया? उनका अपमान करके रिजेक्ट नहीं किया, उनको डिसरिस्पेक्ट नहीं किया, उन्होंने रिजेक्ट विदाउट डिसरिस्पेक्ट उनको किया। वो कहे कि आप तो मेरे माता के समान हैं और मैं यहाँ तो ज्ञान अर्जन करने आया था, अस्त्र का अर्जन करने आया था, ज्ञान का क्या क्या अर्जन किया उन्होंने, संगीत सीखे, फिर पश्चात उसके उन्होंने डांस सीखा। ये तो सारी चीज़ें तब बाद में जाके उनको मदद की ना, ये सब सीखने गए थे अर्जुन, क्योंकि जो उत्तर फाल्गुन नक्षत्र में जन्म लेता है उसके लिए सारी स्वाभाविक कला है जिसको वो और आगे बढ़ाना चाहता है। तो ये सारे गुणों का जो समन्वय अर्जुन में हो रहा है, इसी के कारण भगवान श्री कृष्ण को अर्जुन इतने प्रिय हैं। तो हमें इन पात्रों को क्यों बार-बार पढ़ना है, सुनना है? सिर्फ इसके लिए कि ये हमें प्रेरणा देते हैं, हम कहाँ गलत हो रहे हैं ये वो हमें बताते हैं, और हमारे संकट के स्थिति में हमें निश्चित रूप से वो प्रेरणा देते रहते हैं। इसके लिए भागवत क्यों पढ़ना चाहिए? इसमें अनेकों अनेक पात्र हैं जो हमें भक्ति क्या है, भक्ति कैसे करनी है, भक्ति के सा-, भक्ति करते समय जो संकट आए उनको कैसे पार करना है, इसके लिए हमें प्रेरणा देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण।